अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back xpacademy.com, जहां पर आप step by steps AutoCAD 2013 Urdu ज़ुबान में सीख रहे हैं। AutoCAD 2013 आप उर्दू ज़ुबान में डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर सीख रहे हैं। आज के इस लेसन के अंदर मैं आपको फिर Interface के बारे में बताने जा रहा हूँ। डियर स्टूडेंट्स, आपकी बेहतरी के लिए, आपको ज़्यादा समझ आए उसके लिए मैंने इस लेसन को, यानी कि Interface के लेसन को मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया था। दो पार्ट्स में आपको ऑलरेडी पिछली क्लासेस में बता चुका हूं। आज की क्लास के अंदर मैं आपको बताऊंगा इसका मॉडल एरिया, मॉडल व्यू इसका मेरे पास क्या होता है। तो आए स्टार्ट करते हैं लेसन्स। तो मैं अपने पास ओपन कर लेता हूं अपनी फाइल्स को। मेरे पास मेरी फाइल ओपन हो चुकी है xpacademy.com की। देखें डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले मैंने आपको बताया हमारे पास ओवरव्यू क्या था, फिर मैंने आपको बताया हमारे पास ये रिबन कंसेप्ट क्या था, फिर मैंने आपको इसके क्विक एक्सेस टूल बार के क्विक एक्सेस टूल बार के बारे में मैंने आपको कुछ इंफॉर्मेशन देना पसंद की। ठीक है, इस लेसन के अंदर जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो मैं आपको ये जो आपका मिडल ब्लैक वाला एरिया है इसके बारे में बताने जा रहा हूं। ये मेरे पास क्या है, इसके अंदर क्या क्या चीजें हैं, कैसे हमने इसको समझना है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए डियर स्टूडेंट्स, ये जो ब्लैक एरिया है इसको मॉडल एरिया भी कहा जाता है। यानी कि मॉडल एरिया से क्या मुराद है, जहां पर आप model space area, sorry model space भी इसको कहा जाता है, जहां पर आप अपने मॉडल को डिजाइन करते हो, बनाते हो, वो एरिया आपके पास Model Space कहलाता है। ठीक है, इस तरह से इसको हम वर्किंग एरिया भी कह सकते हैं। हमारा जितना भी काम, जितना भी वर्क होता है इस ब्लैक एरिया के अंदर रहकर होता है। बाय डिफ़ॉल्ट इस ब्लैक एरिया की जो लिमिट है, आपके पास कोई लिमिट नहीं होती, एक अनलिमिटेड एरिया होता है। हम इसके ऊपर छोटे से छोटा काम भी कर सकते हैं और कोई बड़े से बड़ा काम करना चाहें हम वो भी कर सकते हैं। जस्ट आपको करना क्या होता है, इस ब्लैक एरिया के अंदर आप अपना काम स्टार्ट करें और ये एरिया खुद ब खुद आपको बढ़ता जाएगा, आपके लिए इंक्रीज होता जाएगा। क्लियर? उसके बाद अब इसके अंदर कुछ खास चीज़ें हैं वो मैंने आपको ज़रूर बतानी है। सबसे पहले इधर आ जाए, हमारे पास इस कॉर्नर में एक्स और वाई यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है। जी स्टूडेंट्स, इसको कहा जाता है UCS icon. UCS icon से क्या मुराद होता है, यूजर कोऑर्डिनेट सिस्टम। अब कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, जो आपके पास एक्स और वाई की वैल्यूज होती हैं इनको हम लोग कोऑर्डिनेट्स कहते हैं। इसके बारे में डिटेल का लेसन, डिटेल से लेसन हम आगे जाकर देखेंगे। ठीक है, उसके बाद आप इधर आ जाएं, यहाँ पे इसके दूसरे कॉर्नर पे अब यहाँ पे मेरे पास एक नई चीज नजर आ रही है जो कि AutoCAD 2006 वगैरह के अंदर मौजूद नहीं थी। अब डियर स्टूडेंट्स, ये क्या है, ये मेरी क्या है, व्यू क्यूब आइकन है, ये मेरा व्यू क्यूब है। अब व्यू क्यूब करता क्या है, यहाँ से मैं मुख्तलिफ अपने व्यूज देख सकता हूँ। अब आप डियर स्टूडेंट्स एक चीज़ को गौर करें, जैसे जैसे किसी व्यूज़ के ऊपर मैं लेकर अपना माउस जाता हूँ, एक तो उसका कलर जो है वो कुछ लाइट ब्लू हो जाता है और हार्ट स्पॉट्स बने हुए आ जाते हैं, लिंक्स बना हुआ आ जाता है। और यहाँ पर आपको बता रहा है ये क्या है, टॉप है। और इस तरह से आपके पास यहाँ पर आ जाएंगे, क्या है, होम है। आपको ये क्या करता है, ये आपके पास रोटेटेड एंगल्स होते हैं, ये आपको हर क्लिक पे आपकी शेप को 90 के एंगल पे रोटेट करेंगे। देखिए अब ये मेरा शेप है, यहाँ पर मैंने लिखा है xpacademy.com और ये मेरी एक शेप है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा तो देखा इसने मुझे 90 के एंगल पे रोटेट किया मजीद। फिर मैं इसे क्लिक कर देता हूँ, फिर ये, फिर देखें, फिर ये, और फिर ये वापस मुझे अपनी जगह पर लेकर आ जाएगा। ठीक है, तो ये मेरा व्यू क्यूब है। इस तरह से डियर स्टूडेंट्स अगर आप देखें ये टॉप है, आप ऑलरेडी टॉप व्यू पे हैं, लेकिन अगर आप इधर कॉर्नर पे आ जाएं यहाँ पे, तो जैसे मैं क्लिक कर दूंगा अब ये मुझे थ्री डी व्यू के ऊपर लेकर चला गया है। अब यहाँ पे मेरे पास क्या है, एक्स वाई और जी। देखें अब मेरे पास एक्स वाई और ये जी है, जबकि इससे पहले वाले टॉप व्यू के अंदर आपके पास ये सिर्फ क्या था, एक्स और वाई मौजूद थे। ठीक है, वापस मैं इधर क्लिक करता हूँ किसी भी हॉटस्पॉट के ऊपर, ये मेरे पास थ्री डी व्यू में आ गया है और मेरे पास डेफिनेटली ये जो शेप थी ये भी थ्री डी के अंदर ही मैंने बनाई हुई थी। देखें ये ऑलरेडी मैंने थ्री डी शेप बनाई हुई थी। ठीक है, अब अगेन आप इधर होम के ऊपर क्लिक कर दें तो ये आपको होम के ऊपर वापस लेकर चला जाएगा, आपको टोटल एरिया व्यूज का बता देगा। ठीक है, इसी तरह से डियर स्टूडेंट्स आप इसके मुख्तलिफ साइड्स पे जा सकते हो। देखें ये आपके पास फ्रंट व्यू आप, आपको इसका दिखाई दे रहा है। ठीक है, और इसको आप अपने माउस की मदद से दाएं बाएं मूव कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसको माउस की मदद से दाएं बाएं मूव किया और वापस मैं टॉप व्यू के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, फिर मुझे इसके ऊपर लेकर आए और वापस मैं थ्री डी व्यू के ऊपर चला जाता हूँ। तो ये, ये आपका व्यू क्यूब है। अब हम इस तरफ आ जाएं, अगर यहाँ पे आ, इसके नीचे क्या है इसके ऊपर बातचीत अभी हम करते हैं। इस तरफ आ जाएं तो यहाँ मेरे पास क्या है, मेरे पास एस ई यानी कि साउथ ईस्ट एस्ट्रोमेटिक व्यू आप देख रहे हैं। अगर आप इधर क्लिक करें तो आपको बता देगा हमारे पास टॉप व्यू भी है, हमारे पास बॉटम व्यू भी है, लेफ्ट भी है, राइट है, फ्रंट है, बैक है, साउथ वेस्ट है, साउथ ईस्ट है, नॉर्थ वेस्ट है, नॉर्थ ईस्ट है। यानी कि ये वही व्यूज हैं जो कि हम autocad 2006 के अंदर एक अलग से टूल बार उठाकर लाया करते थे। बहरहाल आप जिसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको ये उस व्यू के ऊपर लेकर चला जाएगा। आप टॉप व्यू के ऊपर क्लिक करते हो यानी कि ये आपके पास मजीद क्विक एक्सेस के लिए ये बना दिए गए हैं। अब आपके पास जो बाय डिफॉल्ट व्यू आपको नजर आ रहा है वो क्या है, आपके पास टू डी वायर फ्रेम है। अगर आप इसको क्लिक करें, ये बेसिकली हमारा विजुअल स्टाइल्स होता है। आप इधर क्लिक कर दें, अब मेरे पास यहाँ पे मुख्तलिफ किस्म के स्टाइल्स आ चुके हैं। ठीक है, हिडन व्यू है, टू डी वायर है, शेड है, शेड विद एजेस है। तो मैं शेड ले लेता हूँ। जैसे मैं शेड लूंगा, मैं शेड के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, थोड़ा सा टाइम लेगा। तो जैसे ही स्टूडेंट्स हमने इसको शेड व्यू लगाया तो देखिए मेरे पास यहाँ पर शेड अप्लाई होकर आ चुका है। यानी कि ये डायरेक्टरी जो मुझे है सीधा सीधा थ्री डी व्यू के ऊपर लेकर चला जाता है। ठीक है, तो लेकिन ये क्या है, हमारे पास व्यू क्यूब, व्यू क्यूब का यूज था जो मैंने आपको लाजमी बताना था। तो वापस मैं इसकी सेटिंग यहाँ से इसकी टू डी वायर फ्रेम में ही कर देता हूँ और इसको ये रहने देता हूँ। वापस अगर आप जाना चाहते हैं किसी व्यू पे, आपने तो टॉप पे क्लिक किया तो वापस ये मुझको टॉप के ऊपर लेकर आ जाएगा। ठीक है, अच्छा, उसके बाद नीचे आ जाएं, मेरे पास यहाँ पे कुछ मज़ीद इसके ऑप्शंस आ जाते हैं। सबसे पहले मेरे पास आता है पेन रियल टाइम। अब पेन क्या है, इसके ऊपर आप क्लिक करें, आपके पास एक हाथ बना हुआ आ जाएगा। इसके थ्रू आप अपनी ड्राइंग्स को ना दाएं से बाएं मूव कर सकते हैं। देखें, आप अपनी ड्राइंग्स को दाएं से बाएं मूव कर रहे हो, ठीक है। ये आप अपनी ड्राइंग्स को इधर से इधर जिधर लेकर जाना चाहें आप लेकर जा सकते हैं। ये ना समझिएगा आप इसमें कि आप अपने पूरे ड्राइंग एरिया को मूव, यानी कि बाज़ औक़ात ये होता है इस ऑप्शन के थ्रू स्टूडेंट्स अक्सर ये समझते हैं कि हम जो काम करने जा रहे हैं वो हमारे पास क्या है कि हम अपने ऑब्जेक्ट को मूव, नहीं, ऑब्जेक्ट नहीं, ये पूरा पेपर मूव होता है इसकी मदद से, ठीक है। फिर उसके बाद नीचे आ जाएं, हमारे पास जूमिंग कंट्रोल्स आ जाते हैं। अब ये जूमिंग कंट्रोल्स कैसे यूज़ किए जाते हैं इनको हम नेक्स्ट ऑप्शन के अंदर जाकर देखेंगे, one to all step wise सबको देखेंगे। उसके बाद नीचे आ जाए, मेरे पास थ्री डी ऑर्बिट आ जाता है, इसका यूज़ थ्री डी में किया जाएगा। फिर मेरे पास शो मोशंस आ जाता है, ये थ्री डी की एडवांस ऑप्शंस हैं, मोशंस वगैरह, ये हम बाद में देखेंगे जाके। फिर नीचे आ जाए डियर स्टूडेंट्स, मेरे पास यहाँ पर टैब्स बने हुए आ जाते हैं। ये मॉडल टैब है, ये लेआउट्स वन है, लेआउट टू है। मॉडल टैब बेसिकली वो एरिया होगा जहाँ पर आप कोई चीज़ अपनी डिज़ाइन कर देते हो और डिज़ाइन करने के बाद उसका जब आपको प्रिंट वगैरह निकालना होता है तो हम अक्सर हम लेआउट्स का यूज़ करते हैं। यहाँ पे वापस आप इसके ऊपर अगर राइट क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर है हिड लेआउट। बाज़ औक़ात क्या होता है, फर्ज करें ये आपसे अगर से गुम चुका है, अब बेसिकली किधर आ गया, ये यहाँ पर आ चुका है। देखें ये ये है मॉडल्स। अगर आप इधर आ जाएं तो इसके ऊपर राइट क्लिक करें, इसको फिर आप कह दें डिस्प्ले लेआउट टैब्स, तो देखें फिर आपको नजर आ जाएगा। देखें अभी आपके पास सिंपल मॉडल है, अगर आपने राइट क्लिक किया और गलती से आपसे छुप चुका है तो डेफिनेटली इधर होगा, राइट क्लिक करें और उसको डिस्प्ले कर दें तो आपके पास ये डिस्प्ले होकर सामने आ जाएगा। फिर मैंने जैसे आपको पहले बताया था, ये हमारे स्टेटस टूल बार होती है। यहाँ पे हमें बता रहा होता है हमारे एक्सिस की डायरेक्शन किस तरफ जा रही है, कौन सा एक्सिस किस तरफ है, मेरा माउस बेसिकली जो है वो किस एक्सिस पे है। फिर इधर आ जाए, मेरे पास कुछ मज़ीद मेरे बटन्स आ जाते हैं, कुछ कमांड्स आ जाती हैं। अब ये बटन्स और कमांड्स कैसे यूज़ होते हैं ये मैं आपको यहाँ बताता चलूँ। देखिए डियर स्टूडेंट्स, जब हमारे पास कोई भी ऑब्जेक्ट है, मैं अपने पास एक लाइन ले लेता हूँ, ये मेरे पास एक लाइन है, ठीक है। अब इस लाइन का आपके पास स्टार्ट पॉइंट भी है, इसका सेंटर पॉइंट भी है और इसका एंड पॉइंट भी है। ये इसलिए है कि मैंने इसकी सेटिंग्स बनाई हुई हैं। आपको सेंटर लेना है, आप इधर आएंगे तो ये आपको बता देगा ये इसका क्या है, मिड है। आप ऊपर चले जाएं, वापस आप आगे की तरफ एक लाइन लेना चाहें, फिर आपको इसके मिड से लाइन लेनी है, आप इधर आ जाएं और मैं इसके बिल्कुल यहाँ पे देखें ये मैंने एक बॉक्स बना दिया। तो ये मैंने सेटिंग की हुई थी। अब ये सेटिंग्स कौन सी थी मेरे पास, स्नैप्स की थी। आप स्नैप्स के ऊपर राइट क्लिक करें और यहाँ पे ये तमाम बॉक्सेस आपको बता देगा ये आपके पास सेटिंग्स है। आपने सेटिंग्स के ऊपर चला जाता हूँ और उसमें बाय डिफॉल्ट सेटिंग्स छोड़ देता हूँ, ठीक है। क्लियर ऑल मैंने की।
बाय डिफ़ॉल्ट जो आपके पास सेटिंग्स होती हैं वो कुछ ये होती हैं। अब अगर आपने लाइन का सेंटर लेना है तो आपको आपकी लाइन का देखें, मेरे पास ये लाइन है, इसका सेंटर अब मुझको कभी भी नहीं मिलेगा, ठीक है। मेरे पास इनके पॉइंट्स वगैरह कुछ भी नहीं है। देखिए अब जैसे मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, मैं इसे क्लिक यहाँ पे करता हूँ, ठीक है, लेकिन लाइन ने स्टार्ट कहाँ से किया, इस जगह से किया। क्यों किया? क्योंकि मेरे स्नैप्स जो एक्टिव हैं वो जस्ट क्या है, एंडिंग है और स्टार्टिंग है, ठीक है। अब मुझे तो हर जगह फर्ज करें मुझे इस लाइन का स्नैप्स लेना है, सेंटर में जाना है, तो फिर आपको उस स्नैप्स के ऊपर राइट क्लिक कर देना है और यहाँ से देखें जो चीज़ बॉक्सेस सिलेक्टेड होती है वो सिलेक्टेड है। अगर आपको इसका मिड पॉइंट लेना है तो आप जस्ट मिड के ऊपर क्लिक कर दें, लेकिन मैं सेटिंग्स के ऊपर जाके और सिलेक्ट ऑल कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ, तो ये मेरे स्नैप्स पॉइंट्स हैं, ठीक है। इस तरह से और भी टूल्स जो होंगे साथ साथ मैं आपको बताता जाऊंगा हमारे पास कैसे यूज़ हो रहे हैं। फिर इसमें जो एक बहुत कॉमन यूज़ है वो क्या है हमारे पास, मेरे पास है वर्क स्पेस का। अब ये वर्क स्पेस क्या चीज़ है, इसके ऊपर डेफिनेटली एक अलग से लेसन लिया जाएगा, उसके अंदर मैं आपको डिटेल से एक्सप्लेन करूंगा। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ तक हमने कंप्लीट किया अपना Interface. इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन के अंदर मजीद नई चीज़ें देखेंगे। उस वक्त तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अपनी दुआ में मुझे याद रखिएगा। मजीद मालूमात और अपडेट के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.xpacademy.com, जहाँ पर तमाम कंप्यूटर कोर्सेज आपको फ्री ऑनलाइन उर्दू में सिखाए जाते हैं। एंड में एक टेस्ट लेने के बाद आपको xpacademy.com की तरफ से एक सर्टिफिकेट भी इशू किया जाता है, जिसकी हार्ड कॉपी बजरिया TCS आपके बताए हुए एड्रेस के मुताबिक आपको भेज दी जाती है। इसके अलावा डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको इन वीडियोस की कंप्लीट डीवीडी कलेक्शन चाहिए, उसके लिए आपको अभी हमें कॉल करना होगा। कॉल करने के लिए हमारा हेल्पलाइन नंबर है zero three four three nine zero one triple seven nine, या आप हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल करने के लिए हमारा ईमेल एड्रेस xpacademy@ymail.com, या आप हमें स्काइप पे ज्वाइन कर सकते हैं। स्काइप पे ज्वाइन करने के लिए हमारा आईडी है XP Academy और सेम हमारा फेसबुक का भी आईडी है XP Academy। Dear students, अपनी दुआ में मुझे याद रखिएगा। नेक्स्ट लेसन में फिर हाजिर होते हैं। उस वक्त तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।